विल्कम तो माई यूटूब चैनल परिंदोए दुनिया में आप सभी का स्वागत तो गयताज मैं बतता हूंगा आप लोग को है टेटरस सैक्लिन के बारे में क्यूं के काफी जादा मौसम में तब्दिल है आप देख सकते हैं तो मैं आज आप लोग को इसका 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 इस सारे बताओंगा इसके फाइदे तो हमारे वीडियो में बने रहें तो आई चलिया यह मैं इसका मैं जो सबसे पहले यह किस-किस जानवर को यूज कर सकते तो आप देख सकते हैं यहां पर मुर्गी यह बकड़ी घोड़ा कुता जो भी जानवर सब जानवर के लिए बिल्ल में इसका मारफिया जो आप लोगों मेडिकल सबसे असानी से मिल जाए मीडिकल सबसे में जहां पर जानवर का मिलता है और इसकी जो है यह किस तरह का ता है देख सकते हैं मैंने यह इस्तिमाल कर चुका यह पॉडर ऐद लिए यह यह लो कलर कर रहता जो यह अच्छा दवा है जो हमारे बर्स के लिए किसी भी बर्स को अगर तो अगर आप देखते हैं कि इनके बरसाद के मौसम में बहुत सारा बैक्टरिया के वज़ा से और बारिस के भी वज़ा से जब मौसम में तब्दीली होती है ठंड पड़ती है तो बर्स काफी जादा सुस्त हो जाते तो आप को देखने से पता चल जाये का मेरें बर्स को बिमारे तो आप कौन सा दवा दिख्ते मैं कर आरहें को बतारों ना जाद ना करें चैजर न们 Transit पानी में मिलाकर अगर शब्स को अगर आप उयरभ कхिज़र सो अ फिला सा मिक्दार में तो पानी मिक्स हो जा उसके और अपने बट्स को किस तरह कराना वे बटिसन देने से पहले के से जितने भी पानी आपके जितने भी बड़्स अगर केज है तो आप केज से पानी को निकाल दे पानी का बरतन को निकाल दे और इसके दो घंटे के बाद इसे मिला कर पानी में अच्छे से मिक्स कर कर उसके बाद अपने बड़्स को प्रोवाइट करे और आप 10-15 मिनिट 20 मिनि आपके बड्स अच्छे से जब पीले तो उसे आप निकाल कर उसे फिर फ्रेस पानी दे दे तो फाइनली गैस जो मेरा फुद का प्रस्टनल एक्सप्रियंस था वो मैंने आप लोगों के साथ शियर कि हो जाए जो आप देख सकते कि मेरे बड़ इतने हिल्दी है तो मैं भी पूस्त हो रहे तो इसका इस्तिमाल आप कर सकते हैं एक दिन इसका इस्तिमाल कर सकते ताकि आपके बड़ को किसी किसम का प्रॉब्लम ना हो तो गैस मैं बड़ से रिलेटेड वीडियो आप लोगों के लिए इसी तरह लाता रहता है अगर आपको कोई सब्सक्राइब आप